पूराखानी, कितना सारा परोली अधुवानी ये देखें, पंजाब से हम गुजर रहे हैं और इसमत पंजाब का बातावरन आपको ऐसा लग रहा होगा कि शाम हो चुकी है और सर्दियों का मौसम आ चुका है और यहां दुंद हो रखिये, यह दुंद नहीं है, यह एक चुलिमिंट हुआ है जो पंजाब के किसान अपने खेतों की जो पराली होती है, उसको जला देते हैं और उसके कारण यहां प्रदूशन बहुत हाई लेवल में होता है और स्कूल के बच्चे देखो इसी प्रदूशन में आस्तिवार है इनको पता नहीं है कि इनके फेवरों के लिए यह कितना नुपसान दे है तो मैं भारत सरकार से अपील करना चाहता हूँ कि प्लीज जल्दी से जल्दी इसका कोई निवारन करें अदर्वाइज आने वाले समय में जो हमारा यूथ है वो लंग्स की विमारियों से जूचता रहेगा पहले इतनी लंग्स की विमारिया नहीं थी अब आप खुद देखेजिए जबसे पराली जलाने का कारे शुरू हुआ है लोग किसान इस चीज को जलाना शुरू कर वह है तो इससे पहले ही आपको कोई ऐसा कानून लाना चाहिए जिससे लोग कम पराली जलाएं कर दो दो एक कम आपको का जापको का जापको के एक बाराली को भाल्या जलाएं कि पाज बाद कर दो जाद कर दोगा घृट टूब कि एफ दो अ पूड़ जाद बाद गला कर दोग आए, पाद कि एफ बाद बाद कर दो दोगा दोगा जा दोगा है मुसूरी बाइपास मुसूरी बाइपास क्या बाओ 20 रुपे किलो है सापसे में जाल 20 रुपे? किलो स्वरी वह नहीं बोरा जमीन तो वह 12,000 रुपे गच के सापसे 12,000-10,000 रुपे मुसूरी बाइपास अब करता है यह अधर शिला कोई वाला यह रोट पे सेला कोई अच्छा सेला कोई कि दरब इसके लिए आपको बात है इदर उदर की बस्त दुपानिया नहीं ते यह अधर आपको बात है इदर अधर की बात है अधर कर गे वह अपने उपने उपश तक जाता था रौज और उत्ते हो वीडियो बनाता था और क्या सही बनाता था रॉप अधर बलेट वाला रौप आपको एसका कर दिए वो तो तो हमने को एंक भूच परेंगे उता है यह हम पंजाब के हाइवे में चल रहे हैं और जब लाइट ही और कि एक थूए की लेयर जबी पढ़ी है और जैसे सिट खंडा बढ़ेगा ये लेयर और नीचे आएगी क्योंकि डेंसिटी ओफ हेयर थोड़ा सा हैवी हो जाती है उसके करण ये लेयर नीचे आएगी तो जिससे आम आदमी परिशान रहेगा सांस की तकलीफे बढ़ेंगे फेवडों की बिमारिया बढ़ेंगे तो मेरे सभी किसान भाईयों से मेरा निवेदन है करप्या करके पराली जलाना अबत करें धन्यवाद